इस कोर्स को डेवलप करते हुए मेरी नज़र से एक बहुत ही इंटरेस्टिंग रिसर्च गुजरी। मैंने सोचा कि आपसे शेयर करना चाहिए। अगरचे रिसर्च इस कोर्स का पार्ट तो नहीं है, लेकिन उसकी फाइंडिंग्स हमारे लिए ख़ास तौर पर इस टॉपिक के हवाले से बहुत रेलेवेंट हैं कि किस तरह जो मार्जिनलाइज्ड Deprived Communities हैं उनमें टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जा रहा है Social Entrepreneurship के लिए। ये रिसर्च अफ्रीका और India में कंडक्ट की गई तकरीबन तेरह ममालिक में, और some of the most deprived communities of the world जो हैं उनमें ये रिसर्च कंडक्ट की गई। वहाँ पे लोकल और इंटरनेशनल सोशल एंटरप्रेन्योर्स दोनों किस्म की ऑर्गेनाइजेशंस जो हैं वो सर्विसेज प्रोवाइड कर रही थी, और उन सर्विसेज की खूबी ये थी कि वो डिजिटलाइजेशन और आईसीटीज़ यानी इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजीज़ को यूज़ करके फराहम की जा रही थी। तो मैंने सोचा कि ज़बानी थ्योरेटिकली बात करने से बेहतर है कि आपको रिसर्च से एविडेंस दिया जाए कि यस, इस तरह से ये तरीक़ाकार है जो सोशल एंटरप्रेन्योर्स ने इख्तियार किया और उनको इस तरह का ये प्रोसेस रहा और इस तरह उन्होंने उसको मैनेज किया। इस रिसर्च के लिए जो सोशल एंटरप्रेन्योर्स इंडिविजुअल या ऑर्गेनाइजेशंस के रिप्रेजेंटेटिव्स थे उनको इंटरव्यू किया गया और फिर उस डाटा का एनालिसिस किया गया। There were two sets of findings जो हमारे लिए इंटरेस्टिंग और रेलेवेंट है। Number one, social entrepreneurs manage कैसे करते हैं कि वो टेक्नोलॉजी को यूज़ करेंगे सोशल एंटरप्रेन्योरियल एक्टिविटीज़ के लिए और उनके उसमें क्या एम्स होते हैं, क्या तरीक़ाकार होता है। सबसे इंटरेस्टिंग फाइंडिंग जो थी वो ये थी कि India, Africa और इन मुल्कों में औरतें, यूथ और सोशल एंटरप्रेन्योर्स जो हैं वो टेक्नोलॉजी को सिर्फ इसलिए इस्तेमाल नहीं कर रहे थे कि वो सक्सीड करें, वो कामयाब हों, वो इकनॉमिकली स्टेबल हों, बट they do believe कि टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल से वो एम्पावर होंगे, वो बेहतर लिटरेट होंगे, उन्हें अपने हकूक़ के बारे में आगाही मिलेगी। इसलिए एंटरप्रेन्योरियल ऑर्गेनाइजेशंस भी और उनके जो सर्विस रेसिपिएंट्स थे वो भी, औरतें, बच्चे, यंग लोग, बूढ़े, वो टेक्नोलॉजी को इस तरह से रिसीव कर रहे थे कि ये उनके लिए एक एसेट है, एक नई लर्निंग है जिसके ज़रिए से वो अपनी ज़िंदगी को बेहतर बना सकते हैं।
ऑफ कोर्स इन कंट्रीज़ में सोशल इनोवेशन के लिए टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल के हवाले से ऑर्गेनाइजेशंस को, सोशल एंटरप्रेन्योर्स को, इंजीनियर्स, सॉफ्टवेयर डेवलपर्स और जो टेक्निकल एक्सपर्ट्स हैं उनकी शॉर्टेजेस का सामना रहा। एक लिहाज से ये प्रॉब्लम थी ख़ासतौर पर इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के लिए, लेकिन एक लिहाज से ये फ़ायदेमंद था। नुकसान इस तरह से कि आपको बहुत भारी कीमत पर फिर बाहर से लोगों को बुलाना पड़ता है, लेकिन एंटरप्रेन्योर्स ने अगेन इनोवेट किया और बाहर से लोगों को बुलाने की बजाय सेल्फ लर्निंग या वहाँ पर लोकल जो लोग थे उनको सिखाने पर प्रेफर किया, जिससे एक तरह से उनके एसेट्स इंक्रीज़ हुए। एंटरप्रेन्योरियल ऑर्गेनाइजेशंस ने ना सिर्फ अपने आप को बेहतर बनाने, अपना प्रॉफिट मैक्सिमाइज़ करने पे फोकस किया, बल्कि कम्युनिटीज़ जो हैं उनकी लाइफ को बेहतर बनाना जो है उसको भी या सोशल इम्पैक्ट क्रिएट करने को अपने मकासद में शामिल रखा और अपनी इनोवेशन को अडेप्ट किया, टेक्नोलॉजी के यूज़ को अडेप्ट किया कि अगर कहीं फोकस जो है वो वन पॉइंट हो रहा था, प्रॉफिट के ऊपर या इकोनॉमिक डेवलपमेंट के ऊपर हो रहा था, तो उसको चेंज करके, उसे अडेप्ट करके सोशल इम्पैक्ट की तरफ लाया गया। एक फाइंडिंग ये थी कि टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल से जो छोटा सा इनिशिएटिव था, जो इनोवेशन थी, उसको लार्ज स्केल पर इम्प्लीमेंट करने में मदद मिली। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर कहीं एक छोटा सा क्लिनिक खोला गया और वहाँ पे एक डॉक्टर ने सोशल मीडिया को या किसी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी को यूज़ करते हुए सर्विसेज देना शुरू की, तो फिर वही मॉडल, वो छोटा सा क्लिनिक का मॉडल जो है वो बहुत सारी कम्युनिटीज़ के बहुत सारे एरियाज़ को कवर करने लगा या उसको रेप्लिकेट किया जा सका। इकोनॉमीज़ ऑफ स्केल क्रिएट की गई। दूसरा सेट ऑफ फाइंडिंग्स जो था वो टेक्नोलॉजी को अडेप्ट करने के हवाले से था। हमने पहले जिक्र किया कि लोकल सॉफ्टवेयर डेवलपर्स, इंजीनियर्स जो हैं वो नहीं थे, क्योंकि ये डिप्राइव्ड कम्युनिटीज़ हैं जिनका हम जिक्र कर रहे हैं। ऐसे में सोशल एंटरप्रेन्योर्स और कम्युनिटीज़ दोनों ने सेल्फ लर्निंग और specially free online self learning के ऊपर फोकस किया, ताकि जो लिमिटेड रिसोर्सेज अवेलेबल हैं वो टेक्नोलॉजी, जो फैंसी टेक्नोलॉजी है उसको बोरो या परचेज़ करने में इस्तेमाल ना हो, बल्कि एंटरप्रेन्योर्स, सीईओ से लेकर फील्ड वर्कर तक सभी लोगों ने नई चीज़ें जो हैं वो ख़ुद से ऑनलाइन फ्री लर्निंग जो है वो की।
एक चीज़ जो सामने आई इस रिसर्च के ज़रिए से वो ये थी कि जब तक आप टेक्नोलॉजी को लोगों के लिए पर्सनलाइज नहीं करेंगे उस वक्त तक लोग उसको अडॉप्ट नहीं कर सकते, ख्वाह वो उनके लिए कितनी यूज़फुल हो। अब इस पर्सनलाइजेशन से क्या मुराद है? अगर आप कोई प्रोडक्ट, जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल आप बच्चों के लिए ट्यूटोरियल्स, कोई एजुकेशन सर्विस, कोई यंग लोगों के लिए ट्रेनिंग मोबाइल फ़ोन के थ्रू देना चाह रहे हैं, तो आपको उस एरिया में मोबाइल फ़ोन की जो अवेलेबिलिटी है, जो अफोर्डेबिलिटी है, उसको कंसिडर करना होगा। मसलन लोग ऑफलाइन सर्विस को यूज़ कर सकें, सादा मोबाइल पे सिंपल कार्ड को यूज़ करते हुए उसको इस्तेमाल कर सकें, ना कि उन्हें उसके लिए fancy high tech mobile phones ख़रीदना पड़े या इन, उनका इंतज़ाम करना पड़े। इसी तरह एक जो डाउन साइड इस रिसर्च से सामने आई कि टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल से बहुत ज़्यादा डेटा क्रिएट होता है और उसमें लोगों का पर्सनल डेटा भी शामिल है। उससे डेटा इंटेग्रिटी के इश्यूज़ पैदा होते हैं और यहाँ भी सोशल एंटरप्रेन्योर्स की जो इनोवेट करने की सलाहियत है वो काम आई कि उन्होंने उस तरह की टेक्नोलॉजीज़ इस्तेमाल की जिससे डाटा का इस्तेमाल कम से कम हो सके। और सबसे इम्पोर्टेंट और आखिरी बात इस रिसर्च से जो सामने आई वो हमारे मुल्कों की डे टू डे रियलिटी है, जहाँ बिजली नहीं होती वहाँ आपको फास्ट और एक ख़ास पेस पे इंटरनेट और उससे रिलेटेड डिवाइसेस और वो कहाँ से मिलेगा डाटा। तो इस रिसर्च से साबित हुआ कि सोशल एंटरप्रेन्योर्स ने अपनी टेक्नोलॉजी को इस तरह से इनोवेट किया कि उनकी डाटा के ऊपर, ख़ासतौर पर इंटरनेट डाटा के ऊपर डिपेंडेंस कम से कम हो और उसके बावजूद वो टेक्नोलॉजी को यूज़ कर सकें। Thank you.